क्या विदेशी धरती पर भारत की आलोचना जायज है? यह सवाल इसलिए उठा क्योंकि इन दिनों इंग्लैंड के दौरे पर गए पूर्व कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने वहां कई मंचों पर कहा कि भारत में लोकतंत्र खत्म हो चुका है। उन्होंने ये भी कहा कि इसके लिए अमेरिका और ब्रिटेन जैसे देश आगे क्यों नहीं आ रहे हैं? क्या इसका कारण व्यापार और पैसा है? बीजेपी ने राहुल के इन बयानों की तीखी आलोचना की है। बीजेपी ने पूछा कि क्या राहुल भारत के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप के लिए दूसरे देशों को उकसा रहे हैं? बीजेपी ने कहा कि राहुल को भारत के साथ विश्वासघात नहीं करना चाहिए। हालांकि पत्रकारों से बातचीत में राहुल गांधी ने कहा कि पीएम मोदी भी विदेशी मंचों पर पिछली सरकारों को आड़े हाथों ले चुके हैं। बहरहाल भारत जोड़ो यात्रा के तुरंत बाद हुई राहुल गांधी की इस विदेश यात्रा में उनके बयानों ने कई मुद्दों पर कांग्रेस को बचाव की मुद्रा में ला दिया है और बीजेपी को आक्रामक होने का मौका दे दिया है। सिलसिलेवार ढंग से देखते हैं कि राहुल गांधी ने क्या पांच बड़ी बातें कही हैं जिन्हें लेकर यहां विवाद उठ खड़ा हुआ है। उन्होंने कहा कि अमेरिका और यूरोप जैसे लोकतंत्र जो देश हैं वो लोकतंत्र के स्वयंभू रखवाले भारत में लोकतंत्र की बहाली के लिए कुछ नहीं कर रहे हैं। ऐसा शायद व्यापार और पैसों के लिए हो, लेकिन वे भारत में लोकतंत्र बहाली के लिए बेपरवाह हैं। यह अमेरिका और यूरोप के लिए राहुल गांधी ने सवाल उठाया है। उन्होंने ये भी कहा है कि भारत में मीडिया, संवैधानिक व्यवस्था, न्यायपालिका और संसद सब पर हमले हो रहे हैं। उन्होंने कहा कि हमें लोगों की आवाज उठाने में दिक्कत आ रही है। फिर उन्होंने कहा कि भारत में विपक्ष केवल एक राजनीतिक दल से नहीं लड़ रहा है, बल्कि हम संस्थागत ढांचे से लड़ रहे हैं जिस पर बीजेपी और आरएसएस ने कब्जा कर लिया है। अब लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है क्योंकि संस्थाएं निष्पक्ष नहीं हैं, ये राहुल ने कहा। उन्होंने ये भी कहा कि बीजेपी चाहती है भारत खामोश रहे ताकि वे जो भारत का है उसे अपने करीबी दोस्तों को दे सकें। उनकी सोच है कि जनता का ध्यान भटकाओ और भारत की संपदा तीन चार लोगों को दे दो। उन्होंने ये भी कहा कि विदेशी धरती पर भारत का अपमान मैंने नहीं किया। पीएम मोदी विदेश में कहते हैं कि आजादी के सत्तर साल में कुछ भी नहीं हुआ। क्या वो ऐसा कहकर हर भारतीय, उनके माता पिता और दादा नाना का अपमान नहीं करते हैं? ये राहुल गांधी ने सवाल उठाया है। और इसके बाद बीजेपी ने पलटवार किया है। केंद्रीय सूचना प्रसारण मंत्री अनुराग ठाकुर ने भी राहुल गांधी की बातों पर अपनी ओर से पांच बड़ी बातें कही हैं। उन्होंने ये कहा कि राहुल गांधी विवादों की आंधी बन चुके हैं। विदेशी दोस्त, विदेशी एजेंसियां, विदेशी चैनल, फिर विदेशी जमीन, किसी का भी दुरुपयोग कर भारत को बदनाम करने का कोई मौका नहीं छोड़ रहे हैं। उन्होंने आगे कहा कि राहुल गांधी ने ऐसा कई बार किया है। जब कोविड महामारी आई तब भारतीय वैक्सीन पर प्रश्न चिन्ह खड़ा किया, कहीं से अतिक्रमण हुआ तो भारतीय सेना के ऊपर प्रश्न चिन्ह खड़ा किया और चीन के अधिकारियों के साथ जाकर बैठ गए, ये अनुराग ठाकुर ने जवाब दिया। उन्होंने ये भी कहा कि हमारी सेना के जवान शहीद हो गए तो कहा कि कार बम में कुछ लोग मर गए।
कभी सैनिकों को बदनाम करने के लिए कहते हैं कि उन्हें थप्पड़ पड़े। फिर उन्होंने आगे यह भी कहा कि इतनी कमजोर Congress पार्टी हो सकती है, भारत नहीं है, क्यों अमेरिका को हस्तक्षेप करने के लिए कहा जा रहा है, यह अनुराग ठाकुर ने प्रश्न उठाया। उन्होंने यह भी कहा कि भारत का लोकतंत्र मजबूत है और भारत के लोग भी मजबूत हैं, सेना भी मजबूत है। भारत के पास एक ऐसा नेतृत्व है जिसके पास ताकत भी है और दूरदृष्टि भी है। दुनिया भर के नेतृत्व ने कहा कि हमें मोदी जी पर विश्वास है। ये केंद्रीय सूचना प्रसारण मंत्री अनुराग ठाकुर के शब्द हैं जो उन्होंने राहुल गांधी के बयान के जवाब में दिए हैं। आइए सुन लेते हैं कि राहुल का क्या बयान था जिसको लेकर इतना विवाद हुआ है।
And you know, if we're talking about if we're talking about Europe, that's the thing that shocks me. Uh, there's no reaction, right? And of course, there are reasons for there not being a reaction. There is there is sort of trade and there's money and stuff like that. But Indian democracy is a public good. So the surprising thing is that the, the so-called defenders of democracy, which are the United States, uh, European countries, seem to just be oblivious.
शायद इस पार्टी में पहले भी रहा जब यहां के मुद्दों को यूनाइटेड नेशन में ले जाना और अब भारत के लिए दूसरे देशों को हस्तक्षेप करने के लिए कहना, ये गुलामी की सोच से शायद बाहर नहीं आ पाए। और आजादी के पचहत्तरवें वर्ष में मैं इतना ही कहना चाहता हूं, मोदी जी ने कहा है कि गुलामी की सोच से बाहर आना चाहिए, उस मानसिकता से आजादी पानी चाहिए। राहुल जी आप भी पा लीजिए।